Hello everyone, what's up, good evening and welcome back to our YouTube channel today once again. तो आज का जो वीडियो है वो 67th bpsc से रिलेटेड है। जी हाँ दोस्तों, मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे और इंस्टाग्राम पे मैसेजेस भी आ रहे थे कि उन लोगों के जिन्होंने अभी अभी ट्वेल्थ पास किया है, बिगनर्स हैं और वो 67th bpsc ki preparation start करना चाहते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक बात मैं आपको बता दूं कि मैं जो कुछ भी आपको सजेस्ट करती हूँ या रिकमेंड करती हूँ, कोई भी चैनल, कोई भी टीचर या फिर कोई भी you know content, note etcetera कुछ भी, वो मैं एक फ्रेंड की तरह आपको रिकमेंड करती हूँ। मेरी कोई भी सजेशन कोई एक्सपर्ट सजेशन या फिर एक्सपर्ट एडवाइस नहीं होती है, क्योंकि मैं खुद भी एक स्टूडेंट हूँ, आप लोगों में से एक हूँ, तो मुझे जितना कुछ पता होता है मैं वो आपसे शेयर करती हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फाइनली। तो देखिए, जो लोग भी 67 bpsc ki preparation start करना चाहते हैं उन लोग को सबसे पहले एक काम करना है, उनको ये करना है कि प्रीवियस ईयर के पेपर देख लें, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपको खुद से अंदाजा हो जाएगा कि bpsc में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कहाँ-कहाँ से पूछे जाते हैं और क्या चीजें नहीं पूछी जाती हैं और आपके काम की नहीं है। तो किसी भी लोकल मार्केट से आप कोई भी बुक खरीद लीजिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल होगी। उसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आप देखिए, उनको एनालाइज कीजिए और उसमें से जो कुछ भी आपको समझ में आता है वो आप एक पेपर में नोट डाउन कर लीजिए। तो आप प्रिपरेशन जब स्टार्ट करेंगे 67 bpsc की, तो आपको वो चीज़ याद रहेगी कि अच्छा मुझे ये पढ़ना है, ये नहीं पढ़ना है, ये ऐसे पढ़ना है, वो वैसे पढ़ना है, ठीक है। अब बात आती है कि मैं आपको यहाँ क्या बताने आई हूँ। वो बात यह है कि जो अभी का ट्रेंड देखा जा रहा है bpsc का, उसमें bpsc के तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट कह सकते हैं या फिर फेवरेट सब्जेक्ट कह सकते हैं, वो है history, current affairs and science, ठीक है। इन तीन सब्जेक्ट से बहुत ही ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं bpsc में। अगर आप 66 bpsc का पेपर उठा के भी देखेंगे तो इन तीन सब्जेक्ट से इतने क्वेश्चन पूछे गए थे कि अगर आप सिर्फ वही कर लेते या फिर कोई भी वही कर लेता तो पेपर बहुत अच्छा जाता, बट that's okay, ठीक है। तो अगर आप प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको इन्हीं तीन में से किसी एक सब्जेक्ट से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए। करंट अफेयर्स तो ऑब्वियसली एक डायनामिक पोर्शन का पार्ट है, क्योंकि जब मंथ आएगा तभी करंट अफेयर्स मिलेंगे, तो आप साइंस से या फिर हिस्ट्री से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। सो, आज की वीडियो यही समाप्त होती है। अगर आप लोग को मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा मुझे कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपके कोई भी सजेशन हो या मुझे कुछ इंप्रूव करने की ज़रूरत है तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। So till then, bye bye, take care, God bless you all.